नमः संस्कृताय मित्रों, मैं डॉक्टर Tanvi Singh अपने चैनल ETERNAL EDUSENSE CLASSES पर आप सभी का स्वागत करती हूं। आज मैं असिस्टेंट प्रोफेसर की जो परीक्षा हुई थी 2014 में संस्कृत की, उसको व्याख्या सहित लेकर आई हूं। मेरा इन वीडियोस को लाने का उद्देश्य ये है कि जो भी विद्यार्थी NET की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट से असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं संस्कृत विषय से, तो उनके लिए ये सारे वीडियोस बहुत ही लाभदायक सिद्ध होंगे। तो मैं सिर्फ UTTAR PRADESH का ही नहीं, जितने भी स्टेट हैं, चाहे राजस्थान हो चाहे कोई भी स्टेट हो, वहाँ की जो भी असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा हुई है उसको मैं व्याख्या सहित आप सभी के सामने लेकर आऊँगी। उससे ये होगा कि अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा देने जा रहे हैं तो अगर आप कई स्टेट के प्रश्नों को सॉल्व करके जाएंगे तो हो सकता है आपको उन्हीं में से प्रश्न मिल जाएं और आपको ज़्यादा दिमाग भी न लगाना पड़े। और व्याख्या के माध्यम से पढ़ेंगे तो आपके जो तथ्य होंगे वो भी जो है वो तैयार होते जाएंगे। तो जो लोग NET की भी तैयारी कर रहे हैं उनको भी इनमें से नए प्रश्न जरूर मिल जाएंगे। तो ये वीडियो असिस्टेंट प्रोफेसर और NET की जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं संस्कृत विषय से, उनके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा। तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हम रोज एक वीडियो जरूर इस पर लेकर आएंगे। तो चलिए, जिन लोगों ने भी हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो आप लाइक करिए, शेयर करिए और जिन जो भी हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि उनको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो आज हम स्टार्ट करते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा 2014 का व्याख्या सहित प्रश्न पत्र। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, देवता नाम आकारः कतिविधः? तो इसका आंसर है त्रिविध। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। देवता नाम आकारः त्रिविध अर्थात देवताओं के त्रिविध रूप हैं। कौन कौन से? पृथ्वी स्थानी अग्नि, द्युस्थानी विष्णु और अंतरिक्ष स्थानी इंद्र। यहाँ पे आप एक काम और करिएगा कि जितने भी पृथ्वी स्थानीय देवता हैं उनको एक जगह छांट कर लिख लीजिए, द्युस्थानीय देव जितने हैं उनको एक जगह छांट कर लिख लीजिए और अंतरिक्ष स्थानीय जितने भी देव हैं उनको छांट कर लिख लीजिए। अग्नि, विष्णु, इंद्र ये लोग जो है इसके प्रधान देवता हैं, लेकिन प्रश्न जो है और अंदर से भी बन सकता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा।
अगला प्रश्न है, अग्नि सूक्त एक एक ऋषि कह, तो इसका आंसर है मधुच्छंदा। इसकी व्याख्या हम देख लेते हैं कि मधुच्छंदा अग्निसूक्तस्य ऋषिरस्ति। अग्निसूक्त के ऋषि मधुच्छंदा हैं। ऋग्वेद में 200 सूक्तों में अग्नि की स्तुति की गई है। ऋग्वैदिक देवताओं में अग्नि दूसरा सबसे प्रभावशाली देवता है। अगला प्रश्न है, नासदीय सूक्तस्य देवता, नासदीय सूक्त के देवता हैं परमात्मा। नासदीय सूक्तस्य देवता परमात्मा अस्ति। नासदीय सूक्त के देवता परमात्मा है, इसका वर्णन ऋक सूक्त संग्रह में प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, गोपथ ब्राह्मणस्य संबंधः, गोपथ ब्राह्मणस्य संबंधः केन वेदेन अस्ति? तो इसका आंसर होगा अथर्ववेदेन। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। गोपथ ब्राह्मण का संबंध अथर्ववेद से है। अथर्ववेद की नौ शाखाएं इस प्रकार हैं: पिप्पलाद, स्तोद, मोद, पिप्पलाद, स्तोद, मौद, शौनक, जाजल, ब्रह्मवेद, जलद, देवदर्श, चारण वैद्य। इसमें दो प्रमुख हैं, पिप्पलाद और शौनक शाखा। तो आपको यहाँ पे गोपथ ब्राह्मण की शाखाएं भी बता दी गई। अगला प्रश्न है, दर्श पूर्णमास यज्ञे प्रथमा इष्टि का, तो इसका आंसर होगा पौर्णमासेष्टि। दर्श पूर्णमासे प्रथमा इष्टि पौर्णमासेष्टि। अगला प्रश्न है, चरैवेति चरैवेति उपदेशः कुत्र लभ्यते? तो इसका आंसर होगा शुनः सेपाख्याने। चरैवेति चरैवेति उपदेशः शुनः शेपाख्याने लभ्यते, अर्थात चरैवेति चरैवेति इसका वर्णन शुनः शेपाख्यान में प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, स्वरितात् परो अनुदात्तः किम उच्यते? तो इसका आंसर होगा प्रचयः। स्वरितात् परो अनुदात्तः प्रचयः उच्यते। स्वरित से बाद आने वाले अनुदात्त को प्रचय कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, दशतई पदेन कस्य बोधो जायते? तो इसका आंसर है ऋग्वेदस्य। दशतई पदेन ऋग्वेदस्य बोधः जायते। ऋग्वेद में दस मंडल हैं, इसी कारण इसे दसतई नाम से भी जाना जाता है। इसमें दस मंडल, दस सौ अट्ठाईस सूक्त और दस हजार पाँच सौ अस्सी सही एक बट्टा चार मंत्र हैं। अगला प्रश्न है, केनोपनिषद केन ब्राह्मण ग्रंथेन संबद्ध? तो इसका आंसर है तव लकार ब्राह्मणेन। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। केनोपनिषद तवलकार ब्राह्मण से संबंधित है। सामवेद की तीन शाखाएं हैं। तवलकार ब्राह्मण का संबंध जैमिनीय शाखा से है यथा। ठीक है, तो हम देख लेते हैं सामवेद, इसकी शाखा हो गई कौथुमी शाखा, रामायणी शाखा और जैमिनी शाखा। तो कौथुमी शाखा में आ जाएगा षड्विश ब्राह्मण, रामायणी शाखा में आ जाएगा आर्षेय ब्राह्मण और जैमिनी शाखा में आ जाएगा तवलकार ब्राह्मण। ठीक है, आगे चलते हैं। श्रुतम में गोपाय श्रुतिवाक्यम कुतः गृहीतम? तो इसका आंसर होगा तैत्तिरीयोपनिषदः। श्रुतम में गोपाय श्रुतिवाक्यम तैत्तिरीयोपनिषद में प्राप्त होता है। तैत्तिरीयोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद से संबंधित उपनिषद है। अगला प्रश्न है, शुल्ब सूत्रम केन वेदांगेन संबद्धः? तो इसका आंसर है कल्पः। शुल्ब सूत्रम केन वेदांगेन संबद्धः? तो इसका आंसर होगा कल्पः। इसको देख लेते हैं। शुल्ब सूत्रम कल्प वेदांगेन संबद्धो अस्ति। शुल्प शुल्ब सूत्र कल्प वेदांग से संबंधित है। षड वेदांगों में कल्प का विशेष स्थान है। षड वेदांग इस प्रकार हैं: शिक्षा, कल्प, व्याकरण, ज्योतिष, छंद और निरुक्त। अगला प्रश्न है, वेदांगेषु किम व्याकरणस्य पूरकं भवति? तो इसका आंसर होगा निरुक्तम। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। वेदांगेषु निरुक्तम व्याकरणस्य पूरकं भवति, अर्थात वेदांगों में निरुक्त व्याकरण का पूरक है, क्योंकि यास्क रचित निरुक्त में व्याकरण संबंधी सभी विषयों का वर्णन है। अगला प्रश्न है, निरुक्ते षड भाव विकारः कस्य सिद्धान्तः? निरुक्ते षड भाव विकारः कस्य सिद्धान्तः? तो इसका आंसर है वार्ष्यायणोः। इसको, इसकी व्याख्या देख लेते हैं। निरुक्ते षड भाव विकारः वार्ष्यायणोः सिद्धान्तः। निरुक्त में षड भाव विकार का सिद्धांत वार्ष्यायण का है। षड भाव विकार निम्न है। पहला है जायते, दूसरा है अस्ति, तीसरा है विपरिणमते, चौथा है वर्धते, पांचवा है अपक्षीयते और छठवां है विनश्यति। इसको इसी क्रम में याद करना पड़ेगा क्योंकि कभी-कभी पूछ देता है कि तीसरा कौन सा है, चौथा कौन सा है, दूसरा कौन सा है, तो आपको इसको ऐसे याद करना पड़ेगा, जायते, अस्ति, विपरिणमते, वर्धते, अपक्षीयते, विनश्यति।
अब अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कस्य नैरुक्ताचार्यस्य मते उपसर्गाः वाचका न अपितु द्योतका भवन्ति। तो इसका आंसर है शाकटायनस्य। इसकी व्याख्या देख लेते हैं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। शाकटायनस्य नैरुक्ताचार्यस्य मते उपसर्गाः वाचका न अपितु द्योतका भवन्ति, अर्थात शाकटायन निरुक्ताचार्य के मत में उपसर्गवाचक नहीं बल्कि द्योतक होते हैं। इसका वर्णन निरुक्त के प्रथम अध्याय में है। ठीक है, तो इसका वर्णन कहाँ है? निरुक्त के प्रथम अध्याय में। अगला है उपमार्थक निपातः कतिविध। तो इसका आंसर होगा चतुर्विध। इसको हम देख लेते हैं। उपमार्थक निपातः चतुर्विधः सन्ति, अर्थात उपमार्थक निपात चार प्रकार के होते हैं जो इस प्रकार हैं। इव न चित नु, ठीक है, इव न चिद नु, ठीक है, तो ये उपना उपमार्थक निपात हैं। अगला है आचार्य शब्द निर्वचनेषु कतम निर्वचनम निरुक्त सम्मतः नास्ति। तो इसका आंसर होगा आचारम ग्रहणाति, ये नहीं है, ठीक है, लेकिन आचारम ग्राह्यति अचिनोत्या अचिनोत्यर्थान अचिनोति बुद्धिम। आचार्य शब्द निर्वचनेषु आचारम गृह्णाति निर्वचनम निरुक्त सम्मतः नास्ति। अगला प्रश्न है सर्वाणि नामानि आख्यातजानि न भवन्ति इति कस्य मतम। तो इसका आंसर होगा गार्गस्य। सर्वाणि नामानि आख्यातजानि न भवन्ति इति गार्गस्य मतमस्ति। अगला प्रश्न है निरुक्तकारः समुद्रपदस्य कतिविधं निर्वचनं करोति। तो इसका आंसर है पंचविधम। तो इसको देख लीजिए, निरुक्तकारः समुद्रपदस्य पंचविधं निर्वचनं करोति, अर्थात निरुक्तकार यास्क समुद्र पद का पांच प्रकार से निर्वचन करते हैं। फिर है सांख्य दर्शने निःश्रेयस साधनम किम। तो इसका आंसर है तत्व ज्ञानम। सांख्य दर्शने निःश्रेयस साधनम तत्व ज्ञानम अस्ति, अर्थात सांख्य दर्शन में निःश्रेयस साधन तत्व ज्ञान होता है। अगला प्रश्न है पृथिव्याम किम नास्ति? शब्द गुणः। इसकी व्याख्या देख लीजिए। पृथिव्याम शब्द गुणः नास्ति, पृथ्वी में शब्द गुण नहीं होता है क्योंकि शब्द गुण आकाश का होता है। पृथ्वी तो गंधवती होती है, तत्र गंधवती पृथ्वी। फिर है कामशास्त्रे कला नाम का संख्या, तो इसका आंसर है चतुष्षष्ठी। कामशास्त्रे कला नाम चतुष्षष्ठी संख्या वर्तते, अर्थात कामशास्त्र में चौसठ कलाओं का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है भूतादि शब्देन किमुच्यते, तो इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा तमः प्रधानो अहंकारः। भूतादि शब्देन किमुच्यते? तमः प्रधानो अहंकारः। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। भूतादि शब्देन तमः प्रधानो अहंकारः उच्यते, अर्थात भूतादि शब्द के द्वारा तम प्रधान अहंकार होता है। आकाशादि पंच महाभूतों के सम्मिलित सत्व गुण से अंतःकरण की उत्पत्ति होती है, इसलिए उसमें प्रकाशत्व धर्म रहता है, अतः वह प्रकाशक है तथा ज्ञान का साधक है, इसलिए उसे तेजोमय वासनामय कहते हैं। अगला प्रश्न है, वेदांत सार निर्दिष्टेषु सूक्ष्म शरीराव सूक्ष्म शरीरावयवेषु कस्यैकस्य गणना नास्ति, तो इसका आंसर है आकाशस्य। इसकी व्याख्या देख लेंगे तो ज्यादा क्लियर होगा। वेदांत सार में निर्दिष्ट सूक्ष्म शरीर के अवयव अवयवों में से आकाश की गणना नहीं होती है, क्योंकि आकाशादि पंच महाभूतों के अंतर्गत आता है। सूक्ष्म शरीर के अंतर्गत पंच ज्ञानेंद्रियां, पंच कर्मेंद्रियां, पंच वायु, बुद्धि एवं मन आते हैं। अगला प्रश्न है, अज्ञान अज्ञान समष्ट युपहितस्य चैतन्यस्य एका का संज्ञा नास्ति, तो इसका आंसर होगा प्राज्ञः। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अज्ञान की समष्टि से उपहित चैतन्य की प्राज्ञ नामक संज्ञा नहीं होती है। ठीक है, जैसे शक्ति द्वयवद ज्ञानोपहितं चैतन्यम स्वप्रधानतया निमित्त निमित्त स्वोपाधि प्रधानतयोपादानं च भवति। अगला प्रश्न है, क एको जीवन मुक्तस्य पर्यायः, तो इसका आंसर है ब्रह्मनिष्ठः। जीवन मुक्त का पर्याय ब्रह्मनिष्ठ है, जैसे कि वेदांत सार में कहा गया है। तो वेदांत सार में क्या कहा गया है? जीवन मुक्तो नाम स्वस्वरूपाखंड ब्रह्म ज्ञानेन तद ज्ञानवान द्वारा स्वस्वरूपाखंड ब्रह्माणि ब्रह्मनिष्ठः। अभाव पदार्थः कतिविधः? अभाव पदार्थः चतुर्विधः। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अभावः चतुर्विधः अर्थात अभाव नामक पदार्थ चार प्रकार का होता है, प्राग भाव, प्रध्वंसा भाव, अत्यंता भाव और अन्योन्या भाव। अगला प्रश्न है, सर्वनाम स्थान संज्ञकाः प्रत्ययाः कति? तो इसका आंसर है पंच। सर्वनाम संज्ञक प्रत्यय पांच होते हैं, सु, औ, जस, अम, औट। ठीक है, सु, औ, जस, अम, औट, ये सर्वनाम स्थान संज्ञका प्रत्यय होते हैं। अगला प्रश्न है, क्रोशेन अनुवाको अधीतः इत्यत्र तृतीया विभक्ति कम द्योतयति? तो इसका आंसर है साफल्यम। इसको देख लेते हैं। क्रोशेन अनुवाको अधीतः इत्यत्र तृतीया विभक्ति साफल्यम द्योतयति। क्रोशेन अनुवाको अधीतः इस वाक्य में अपवर्गे तृतीया सूत्र से क्रोशेन में तृतीया विभक्ति का प्रयोग हुआ है। अगला प्रश्न है, कर्मादीनां संबंध मात्र विवक्षायां का विभक्तिर्भवति? तो इसका आंसर होगा षष्ठी। ठीक है, इसका आंसर होगा षष्ठी। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। षष्ठी शेषे सूत्र से कर्म आदि कारकों में संबंध मात्र की विवक्षा में षष्ठी विभक्ति होती है। अगला प्रश्न है, अधिगोपम इत्यत्र अधिपदांशः कस्मिन् अर्थे अस्ति? तो इसका आंसर है विभक्त्यर्थे। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अधिगोपम में अधिपदांश विभक्ति अर्थे अर्थात विभक्ति अर्थ में प्रयुक्त है, क्योंकि अधिगोपम में अव्ययी भाव समास हुआ है तथा इसका लौकिक विग्रह गोपी इति होगा तथा अलौकिक विग्रह गोपानी अधि होगा। अगला प्रश्न है, अवंग आदेशः कस्य स्थाने भवति? तो इसका आंसर है अंत्यस्य। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अवंग आदेश अंत्य वर्ण के स्थान पर होता है, क्योंकि अवंग में नकार की हलंत्यम से इत संज्ञा होती है और तस्य लोपः सूत्र से लोप होकर केवल अव बचता है।
अंग की इत संज्ञा होने के कारण वह नित है, अतः अंत्य वर्ण के स्थान पर आदेश होता है। क्वतवतु इत्यत्र विभक्ति, तो इसकी विभक्ति होगी प्रथमा द्विवचनम। इसकी व्याख्या देख लीजिए। क्वतवतु प्रत्यय की निष्ठा संज्ञा होती है तथा यह भूतकाल में प्रयुक्त होता है। क्वतवतु में द्वंद्व समास है, इसका विग्रह कत च कतवतु च क्वतवतु होगा, अतः क्वतवतु में प्रथमा विभक्ति द्विवचन का प्रयोग हुआ है। अगला है किम पदम नीश प्रत्यांतम, तो नर्तकी जो है वो नीश प्रत्यांत है, इसको देख लीजिए। नर्तकी शब्द में नीश प्रत्यय का प्रयोग हुआ है क्योंकि नर्तकी से नीश होकर नर्तक धन नीश बना, नीश में ई शेष बचता है, नर्तक धन ई हुआ। अब यस्येति च सूत्र से नर्तक के ककार के आकार का लोप होकर नर्तक धन ई हुआ तथा वर्ण सम्मेलन करने पर नर्तकी बना। अगला प्रश्न है शब्दानुशासनस्य कति मुख्य प्रयोजनानि, तो इसका आंसर है पंच। शब्दानुशासन के पांच मुख्य प्रयोजन होते हैं जो इस प्रकार हैं: रक्षा, उह, आगम, लघु, असंदेह। फिर अगला प्रश्न है संबंध तत्वाश्रयम वर्गीकरणम किम, तो इसका आंसर है आकृति मूलकम। इसको देख लेते हैं। संबंध तत्वाश्रयम वर्गीकरणम आकृति मूलकम अस्ति, अर्थात संबंध तत्वाश्रय का वर्गीकरण आकृति मूलक होता है। इसका वर्णन भाषा विज्ञान में है। फिर अगला प्रश्न है किमेकम अर्थ विस्तारस्योदाहरणम नास्ति, तो इसमें से अर्थ विस्तार का उदाहरण नहीं है। ठीक है, तो इसका आंसर होगा महापात्र। महापात्र अर्थ विस्तारस्योदाहरणम नास्ति, अर्थात इनमें से महापात्र अर्थ विस्तार का उदाहरण नहीं है। भाषा विज्ञान में अर्थ विस्तार का वर्णन है। तो अर्थ विस्तार का उदाहरण कौन कौन सा है ये देख लेते हैं। तो गवेषणा है, कुशलः है और परस्व है, ये सब जो है महा ये सब जो है अर्थ विस्तार का उदाहरण है, लेकिन महापात्र नहीं है। अगला प्रश्न है प्रथम वर्ण परिवर्तनम कस्मिन ध्वनि नियमे समाहितम, तो इसका आंसर है ग्रिम नियमे। प्रथम वर्ण परिवर्तनम ग्रिम नियम ध्वनि में समाहित है। ग्रिम नियम ध्वनि नियमों में महत्वपूर्ण नियम है। इसका नाम ग्रिम नामक विद्वान विद्वान के नाम पर पड़ा। अगला प्रश्न है भारोपीयाः भाषाः कस्मिन् भाषाखंडे समाहिता, तो इसका आंसर है यूरो यूरेशिया खंडे।
भारोपीया भाषा यूरेशिया भाषा खंडे समाहिता, अर्थात भारोपीय भाषा यूरेशिया भाषा खंड में समाहित है। विश्व में सबसे अधिक बोले जाने वाली भाषा भारोपीय परिवार की है। अगला प्रश्न है, वेन शांगः कुत्र अधीतवान? तो इसका आंसर है नालंदा विश्वविद्यालय। तो इसकी व्याख्या देख लेते हैं। वेनसांग नालंदा विश्वविद्यालय अधीतवान, अर्थात वेनसांग नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ा था। वेनसांग एक चीनी यात्री था जो भारत में आने पर बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया तथा काफी समय तक भारत में शिक्षा ग्रहण की। अगला प्रश्न है, आचार्य विश्वनाथेन वाक्य निष्पत्तौ कति तत्वानि निर्दिष्टितानि त्रीणि? तो इसकी व्याख्या देख लेते हैं। आचार्य विश्वनाथेन वाक्य निष्पत्तौ त्रीणि तत्वानि निर्दिष्टितानि, अर्थात आचार्य विश्वनाथ ने वाक्य की निष्पत्ति में तीन तत्व बताए जो इस प्रकार है, योग्यता, आकांक्षा और आसक्ति। ठीक है, अगला प्रश्न है, गौतम बुद्धस्य गौतम बुद्धस्य चिकित्सकः कः आसीत्? तो इसका आंसर है जीवकः। जीवकः गौतम बुद्धस्य चिकित्सकः आसीत्, अर्थात जीवक नामक व्यक्ति गौतम बुद्ध का चिकित्सक था। इसका वर्णन प्राचीन भारतीय इतिहास में है। फिर है, भारतीय संस्कृतौ चातुर्वर्णस्य विधानम किमर्थम? तो इसका आंसर है सामाजिक रचनायाः सौष्ठवार्थम। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। भारतीय संस्कृतौ चातुर्वर्णस्य विधानम सामाजिक रचनायाः सौष्ठवार्थम अस्ति, अर्थात भारतीय संस्कृत में चातुर्वर्ण का विधान सामाजिक रचना तथा सौष्ठव के अर्थ से है। फिर है, किरातार्जुनीय शब्दे कः प्रत्ययः? तो इसका आंसर होगा छ। इसको देख लेते हैं। किरातार्जुनीयम शब्द में छ प्रत्यय है। किरातार्जुन धन छ। अब आयने इनी ईह, आयने इनी ईयः फढ़ ख छ धाम प्रत्यादीनाम सूत्र से छ को ई आदेश होकर किरातार्जुन धन ईय बना। यस्येति च सूत्र, यस्येति च एवं वर्ण सम्मेलन करने पर किरातार्जुनीयम शब्द बनता है। ठीक है, अगला है फल निर्मितानाम फल निर्मितानाम पात्राणाम शुद्धि कथम भवति? तो इसका आंसर होगा गोदुग्धेन। फल निर्मितानाम पात्राणाम शुद्धि गोदुग्धेन भवति। फिर है रासायनः कः आसीत्? तो इसका आंसर है वैद्य कुमारकः। रासायनः वैद्य कुमारकः आसीत्, अर्थात रासायन वैद्य कुमार था। इसका वर्णन हर्षचरितम के पंचम उच्छ्वास में है। अगला प्रश्न है, अभिज्ञान शाकुंतले विदूषकस्य किम नाम? तो इसका आंसर है माधव्य। महाकवि कालिदास विरचित अभिज्ञान शाकुंतलम सात अंकों का विश्व प्रसिद्ध नाटक ग्रंथ है। इसमें राजा दुष्यंत एवं शकुंतला के गांधर्व विवाह का वर्णन है। शाकुंतलम में के विदूषक का नाम माधव्य माधव्य है। अगला प्रश्न है, कह एकः कामज व्यसने न गणितः? तो इसका आंसर है असूया। असूया कामज व्यसने न गणिता, अर्थात असूया कामज व्यसन में नहीं परिगणित है। इसका वर्णन मनुस्मृति में प्राप्त होता है। फिर अगला प्रश्न है, स्याद्वाचको लाक्षणिकः शब्दो अत्र व्यंजक स्त्रिधा अस्मिन् कारिकांशे त्रिधा शब्देन कस्य त्रित्वं प्रतिपादितम् अस्ति? तो इसका आंसर है उपाधीनाम। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। स्याद्वाचको लाक्षणिकः शब्दो अत्र व्यंजक स्त्रिधा अस्मिन् कारिकांशे त्रिधा शब्देन त्रिधा शब्देन उपाधीनां त्रित्वं प्रतिपादितम् अस्ति। अगला प्रश्न है, भट्टलुल्लटः साक्षात संबंध संबंधेन रसस्य स्थिति कस्मिन् मनुते? तो इसका आंसर है अनुकार्ये। इसको देख लेते हैं। भट्ट लुल्लट ने मुख्य रूप से रस की स्थिति अनुकार्य में मानी है। इन्होंने अपने उत्पत्तिवाद में कहा है कि रस मुख्य रूप से अनुकार्य रामादि में रहता है और उसका अनुकर्ता होने के कारण गौर रूप में नट में भी रस की स्थिति मानी है, लेकिन सामाजिक में रस की उत्पत्ति नहीं होती है। अगला प्रश्न है, केशाम मते तात्पर्या तात्पर्यार्थो अपि भवति? तो इसका आंसर होगा।
इसका आंसर होगा अभिहितान्यवाद। ठीक है, तो इसको हम यहाँ पे पहले टिक कर लेते हैं, फिर हम इसकी व्याख्या देखेंगे। ठीक है, तो प्रश्न था केशाम मते तात्पर्य अर्थो अपि भवति, तो इसका आंसर होगा अभिहितान्य अभिहितान्वयवादी नाम। ठीक है, इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अभिहितान्य अभिहितान्यवयवादियों अर्थात मीमांसकों ने वाचक, लक्षक तथा व्यंजक शब्दों के अतिरिक्त तात्पर्यार्थ नामक चौथा शब्द भी माना है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ये वाला। अब अगला प्रश्न देख लेते हैं। कस्य नियामकत्वे कस्य नियम नियामकत्वे स्थाणुभज भवच्छिदे इति वाक्यम उदाहृतम। तो इसका आंसर होगा अर्थस्य। अर्थस्य नियामकत्वे स्थाणुभज भवक्षिदे इति वाक्यम उदाहृतम। फिर है गांभीर्य गरिमा तस्य सत्यम गंगा भुजंगवत इत्यत्र को अलंकारः। तो इसका आंसर है तद्वितगा श्रौति तद्वितगा श्रौति पूर्णोपमा। गांभीर्य गरिमा तस्य सत्यम गंगा भुजंगवत यहाँ पर तद्वितगा श्रौति पूर्णोपमा अलंकार है। फिर है श्रव्यत्वं पुनः ओजः प्रसादयोरपि अनेन कस्य मतम खंडितम। तो इसका आंसर होगा भामहस्य। इसकी व्याख्या देख लीजिए। श्रव्यत्वं पुनः ओजः प्रसादयोरपि अनेन भामहस्य मतम खंडितम, अर्थात यहाँ पर आचार्य भामह के मत का खंडन है। अगला प्रश्न है अनौचित्येन आच्छादिता का न भवति। तो इसका आंसर है स्वकांत विषयारति। अनौचित्येन आच्छादिता स्वकांत विषयारति न भवति। अगला प्रश्न है साक्षात संबंधेन दोषस्य कुत्र स्थिति। तो इसका आंसर होगा रसे। साक्षात संबंधेन दोषस्य रसे स्थिति, अर्थात साक्षात्कार संबंध से दोष की रस में स्थिति होती है। इसका वर्णन साहित्य दर्पण में विस्तार से मिलता है।
अगला प्रश्न है, आचार्य विश्वनाथ कति नाम आचार्याणाम काव्य लक्षणम खंडितवान? तो इसका आंसर होगा पंचानाम। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। आचार्य विश्वनाथ पंचानाम आचार्याणाम काव्य लक्षणम खंडितवान, अर्थात आचार्य विश्वनाथ ने पांच आचार्यों के काव्य लक्षण का खंडन किया है। अगला प्रश्न है, व्यंगतः काव्य विशेषः सध्वनि अस्मिन् वाक्ये व्यंगतः इत्यत्र का विभक्ति? तो इसमें है प्रथम पुरुष द्विवचनम। व्यंगतः काव्य विशेषः सध्वनि इस वाक्य में व्यंगतः में विभक्ति प्रथम पुरुष द्विवचन में लगी है। अगला प्रश्न है, अद्भुत रसस्य को देवः? तो अद्भुत रस में कौन से देव हैं? तो अद्भुत रस में देवता जो है वो ब्रह्मा है। अद्भुत रस के देवता ब्रह्मा हैं। कुछ लोग गंधर्व को भी मानते हैं। यम करुण रस के देवता हैं तथा रुद्र रौद्र रस के देवता हैं। शांत रस के देवता श्री विष्णु हैं। अगला प्रश्न है, महामखा कति? महामखा पंच, महामखा पंचशंति। अगला प्रश्न है, रामायणे अंगिरसः कः? तो करुणः इसका आंसर होगा। रामायण में करुण रस अंगिरस है। रामायण सात कांडों में विभक्त भारत का विशालकाय महाकाव्य है। अगला प्रश्न है, रामचरित ज्ञानार्थम वाल्मीकये को वरम आदात? तो इसका आंसर है ब्रह्मा। रामचरित ज्ञानार्थम वाल्मीकये ब्रह्मा वरम दात, अर्थात रामचरित ज्ञान के लिए वाल्मीकि को ब्रह्मा जी ने वरदान दिया तथा यहीं से रामायण की रचना की नींव रखी गई। महर्षि वाल्मीकि को रामायण की कथा नारद ने सुनाई थी। अगला प्रश्न है, गंगावतरणोपाख्यानम रामायणे कस्मिन् कांडे स्थितम? तो इसका आंसर होगा बालकांडे। गंगावतरण का उपाख्यान रामायण के बालकांड में स्थित है। महर्षि वाल्मीकि कृत रामायण सात अंकों में विभक्त तथा इसमें लगभग चौबीस हजार श्लोक हैं, अतः इसे चतुर्विंशति साहस्री संहिता भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, महाभारतस्य कः क्रमः? तो इसका आंसर होगा जय भारतम महाभारत। सबसे पहले जय, फिर भारतम, फिर महाभारतम। इसकी व्याख्या देख लीजिए। वेद व्यास प्रणीत महाभारत का क्रम है जय भारतम महाभारतम। महाभारत की कथा अठारह पर्वों में है तथा इसमें लगभग एक लाख श्लोक हैं।
अगला प्रश्न है, महाभारत महाभारत युद्धे सर्वाधिक सर्वाधिक दिवस पर्यंतम कौरव सेनापति कः आसीत्? तो इसका आंसर है भीष्मः। महाभारत के युद्ध में सर्वाधिक दस दिनों तक कौरव सेनापति भीष्म थे। अगला प्रश्न है, नैमिष्यारण्ये महाभारत, नैमिष्यारण्ये महाभारतीयानां कथान कः उक्तवान्? तो इसका आंसर है उग्रश्रवा। नैमिषारण्य में महाभारत की कथा को उग्रश्रवा नामक ऋषि ने कही थी। अगला प्रश्न है, शकुंतलोपाख्यान कस्मिन् पर्वणि उपलभ्यते? तो इसका आंसर है आदि पर्वणि। शकुंतलोपाख्यान महाभारत के आदि पर्व में है। अगला प्रश्न है, पुरा नवम भवति इति पुराण शब्द निर्वचनम कः कृतवान्? तो इसका आंसर है यास्कः। पुरा नवम भवति इति पुराण शब्द निर्वचनम यास्कः कृतवान्। अगला प्रश्न है, श्रीमद्भागवते कति स्कंधा? तो इसका आंसर है द्वादश। श्रीमद्भागवत में द्वादश स्कंध हैं। अनुचानः कः? अनुचानः कः? सांग वेदाध्येता। अनुचानः सांग वेदाध्येता भवति। अगला प्रश्न है, कः एकः संस्था गुप्तचरो नास्ति? तो इसका आंसर होगा तीक्ष्णः। तीक्ष्ण संस्था गुप्तचरो नास्ति, अर्थात तीक्ष्ण संस्था गुप्तचर का लक्षण नहीं है। तो कापटिक कापटिक, उदास्थिक, गृहपतिक ये सब है, लेकिन तीक्ष्ण नहीं है। राधा पत्रम लेखिष्यति इत्यस्य वाच्य परिवर्तने लेख्यः भवति। तो इसका आंसर होगा राधया पत्रम लिखिष्यते। इसको देख लीजिए, राधा पत्रम लेखिष्यति इसका वाच्य परिवर्तन होगा राधया पत्रम लिखिष्यते, क्योंकि कर्तृवाच्य से कर्मवाच्य बनाने पर कर्ता में तृतीया विभक्ति, कर्म में प्रथमा विभक्ति एवं क्रिया कर्म के लिंग, वचन एवं पुरुष के अनुसार आती है। अगला प्रश्न है, प्रपठ्यते पदे प्र इत्युपसर्गयोगाद्विशेषः ज्ञायते प्रकर्षः। प्रपठ्यते पद में प्र इस उपसर्ग योग से प्रकर्षः ज्ञात होता है, प्र बराबर प्रकर्षः अत्यधिक। अगला प्रश्न है, कुंभकारः पदे किम प्रत्ययो अस्ति? तो इसका आंसर होगा अड़। कुंभकारः पद में अड़ प्रत्यय का विधान किया गया है। इसका विग्रह कुंभम करोति इति कुंभकारः। यहाँ पर उपपद, उपपदम तिंग से कुंभकारः में उपपद तत्पुरुष समास हुआ है।
अगला प्रश्न है, पाचकः इति पदे धातु धन प्रत्यय योगो अस्ति, पच धन ऋणुल। पाचक में पच धातु से ऋणुल प्रत्यय होकर पच धन ऋणुल बना, ऋणुल से वु शेष बचता है, अब बना पच धन वु। अब युव युवोरनाकौ सूत्र से वु को अक होकर पच धन अक बना। अब अत उपधायाम सूत्र से आदि स्वर की वृद्धि होकर पांच धन अक हुआ तथा वर्ण सम्मेलन एवं ऋत्व विसर्ग होकर पाचकः बना। अगला प्रश्न है, सवर्ण संज्ञा सूत्रम अस्ति, तो इसका आंसर है तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम। तुल्यास्य प्रयत्नम सवर्णम सवर्ण संज्ञा विधायक सूत्र है, जबकि अकः सवर्णे दीर्घ दीर्घ संधि विधायक सूत्र है। री री वर्णयोर्मृथः सावर्ण्यम वाच्यम वार्तिक से री और री की सवर्णता ज्ञात होती है। अगला प्रश्न है, निम्नोक्त वाक्येषु शुद्धम एकम अस्ति, तो इसमें शुद्ध है शतम रूप्यकाणि धारयामि। अधोलिखित वाक्यों में शतम रूप्यकाणि धारयामि वाक्य शुद्ध है क्योंकि शतम नित्य बहुवचनांत है। अगला प्रश्न है, उत्तरामचरिते उत्तरामचरिते अंकासन्ति, तो सप्त। भवभूति के प्रसिद्ध नाटक उत्तरामचरितम में सप्त अंक है। इस नाटक में छायांक एवं गर्भांक की व्यवस्था की गई है। प्रथम अंक का नाम चित्रवीथि दर्शन तथा अंतिम अंतिम अंक का नाम सम्मेलन गर्भांक अंक है। नायिका विहीनम नाटकम वर्तते, तो इसका आंसर है मुद्रा राक्षसम। इसको देख लेते हैं। मुद्रा राक्षस विशाखदत्त रचित मुद्रा राक्षसम नाटक में नायिका का अभाव है। यह सात अंकों का प्रसिद्ध नाटक है। इसमें चाणक्य अपनी कुटिल बुद्धि एवं चालों से नंदवंश का विनाश करके चंद्रगुप्त को राजा बनाता है तथा नंदवंश का अमात्य राक्षस राजा का सेनापति नियुक्त होता है। अगला प्रश्न है, अध उक्तेष्वेको लघुत्रया नास्ति, तो ऋतु संहारम जो है वो लघुत्रयी नहीं है, कुमार संभवम, रघुवंशम और मेघदूतम है। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। कुमार संभवम महाकाव्य, मेघदूतम, गीति काव्य एवं रघुवंशम महाकाव्य, ये तीनों ग्रंथ लघुत्रयी के अंतर्गत परिगणित हैं, जबकि कालिदास विरचित ऋतु संहार लघुत्रयी के अंतर्गत नहीं आता है। हर्षवर्धन से रचना नास्ति, तो इसमें नैषधीय चरितम जो है वो हर्षवर्धन की रचना नहीं है। प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद हैं। हर्षवर्धन की तीन रचनाएं प्राप्त होती हैं, कौन कौन सी?
प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंदम, जबकि नैषधि चरितम महाकवि श्रीहर्ष की प्रसिद्ध महाकाव्य है, इसमें 22 उपसर्ग, इसमें 22 सर्ग है, ठीक है। अगला है मम्मटेन उक्तम नास्ति। भारती कविर्जयति लक्ष्यम न मुख्यम स्थायी भावो रस स्मृतः वाक्यम रसात्मकम काव्यम। तो इसमें कौन सा मम्मट, मम्मटेन उक्तम नास्ति? तो वाक्यम रसात्मक काव्यम जो होता है, है वो मम्मट की उक्ति नहीं है, क्योंकि वाक्यम रसात्मकम काव्यम जो है वो विश्वनाथ के काव्य का लक्षण है, ठीक है। तो इसमें मम्मट की उक्ति कौन कौन सी हो गई उसको देख लीजिए। तो भारती कविर्जयति ये भी है, लक्ष्यम न मुख्यम ये भी है, अस्थाई भावो रस स्मृता ये भी है, लेकिन वाक्यम रसात्मकम काव्यम नहीं है। अगला प्रश्न है, तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम इति कस्य परिचयो अस्ति? तो इसका आंसर है दुर्वाससः। तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम, इस वाक्य में दुर्वासा ऋषि का परिचय मिलता है। इस पद्य शाकुंतलम के चतुर्थ अंक का है। यह पद शाकुंतलम के चतुर्थ अंक का है। जब शकुंतला राजा दुष्यंत की चिंता में मग्न थी, उसी समय ऋषि दुर्वासा आ जाते हैं और शकुंतला उनका आगमन नहीं जान पाती। तब दुर्वासा ऋषि कहते हैं, विचिंतयन्ति यमन्यमानसा तपोधनम वेत्सि न माम उपस्थितम स्मरिष्यति त्वा न स बाधितो बोधितो अपि सन कथां प्रमत्तः प्रथमं कृतामिव। अगला प्रश्न है, विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादृश निष्पत्ति इति सिद्धान्तस्य आचार्यो अस्ति? तो इसके आचार्य हैं आचार्य भरत मुनि। विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादृश निष्पत्ति इस सिद्धांत के आचार्य भरत मुनि हैं। उनके अनुसार विभाव अनुभाव एवं संचारी भाव के संयोग से रस की उत्पत्ति होती है। अगला है, पुटपाक प्रतिकासो रामस्य करुणरसः इति वाक्यम उत्तरामचरितस्य केन पात्रेण प्रयुक्तम? तो इसका आंसर है मुरलया। पुटपाक प्रतिकासो रामस्य करुणरसः इस वाक्य का संबंध मुरला से है। तृतीय अंक में मुरला राम को देखकर सहसा बोल उठती है, अनिर्भिन्नो गभीरत्वाद अंतर्गूढ़ घन व्यथः पुटपाक प्रतिकासो रामस्य करुणो रसः। तो इसको याद रखिए, ये मुरला का कथन है। अगला प्रश्न है, यदि यथा यदि यथा वदत्यधिपस्तथा त्वं पतिकुले तव दास्यमपि क्षमम् इति कस्य काव्यांशः? तो ये महाकवि कालिदासस्य इसका आंसर होगा। इसको देख लीजिए, यदि यथा वदत्यधिपस्थात्वं पतिकुले तव दास्यमपि क्षमम, यह पद्यांश महाकवि कालिदास से संबंधित है। इसका वर्णन अभिज्ञान शाकुंतलम में प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, तथा मे माधवी देवी विवरम दातुर्महति उत्तरे वाल्मीकि रामायण कांडे केन उक्तम? तो इसका आंसर है सीतया। तथा मे माधवी देवी विवरम दातुर्महति, यह वाल्मीकि रामायण के उत्तरकांड में सीता द्वारा कथित है। अगला प्रश्न है, लिम्पतीव तमो अंगानी वर्षति वांजनम नभः इत्यत्र को अलंकारः? तो इसमें है, इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछ चुका है। इसकी व्याख्या देख लीजिए। लिम्पतीव तमो अंगानी वर्षति वांजनम नभः, वांचनम नभः, यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार की परिभाषा इस प्रकार है, संभावना मथोत्प्रेक्षा प्रकृतस्य समेन यत। अगला प्रश्न है, वापि स्नातुमितो गतासि न पुनस्तस्याधम स्थान्तिकम इत्यत्र कः काव्यभेदः? तो ये व्यंग्य प्राधान्य युक्तम। वापि स्नातुमितो गतासि न पुनस्तस्याधम स्था स्थान्तिकम, यहाँ पर व्यंग्य प्राधान्य युक्तम काव्य भेद है। अगला है, काव्य हेतु विषये मम्मट रीत्या किम साधु वर्तते इति हेतु। काव्य हेतु विषये मम्मट रीत्या इति हेतु साधु वर्तते यथा शक्तिर्निपुणता लोकशास्त्रम काव्याद्यवेक्षणात् काव्यज्ञ शिक्षाभ्यासः इति हेतुस्तुद्भवे। कालिदासेन गीतिमय खंडकाव्यम विरचितम, तो इसका आंसर है मेघदूतम। कालिदास ने गीतिमय मेघदूत खंड काव्य की रचना की। यह खंड काव्य मेघदूत दो भागों में प्राप्त होता है, पूर्व मेघ, उत्तर मेघ। अगला प्रश्न है, शूद्रकेन मानभूतम प्रकरण नाट्य निर्मितम आसीत, तो इसका आंसर है मृच्छकटिकम। इसकी व्याख्या देख लीजिए। शूद्रक ने मृच्छकटिकम नामक प्रकरण ग्रंथ की रचना की। इसमें दस अंक प्राप्त होते हैं। इसमें सार्थवाह चारुदत्त एवं गणिका वसंत सेना की प्रणय कथा का वर्णन है। चारुदत्त की पत्नी का नाम धूता एवं पुत्र का नाम रोहसेन था। अगला प्रश्न है, अलंकार शब्दस्य व्युत्पत्ति मूलको वास्तविको अर्थो भवति, तो इसका आंसर है अलंकरोतीति। अलंकार, इसको हम व्याख्या देख लेते हैं।
अलंकार शब्द का व्युत्पत्ति मूलक वास्तविक अर्थ अलंकरोति इति अलंकार है। अलंकार मुख्यतः दो प्रकार का होता है, शब्दालंकार, अर्थालंकार। फिर शब्दालंकार एवं अर्थालंकारों के कई भेद हो जाते हैं। अध्यावसाये सिद्धे अलंकारो भवति अतिशयोक्ति। अध्यावसाये सिद्धे अलंकारो अतिशयोक्ति भवति यथा सिद्धत्वे अध्यवसाय स्यातिशयोक्तिर्निर्गद्यते। अगला प्रश्न है, काव्य प्रकाशे काव्य प्रयोजनानि संख्या सूक्तानि सन्ति, तो इसका आंसर होगा षट। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। काव्य प्रकाश में काव्य के प्रयोजनों की संख्या षट छह है। काव्यम यशसे अर्थकृते व्यवहार विदे शिवेतर क्षयते सद्यः परिनिवृत्तये कांता सम्मित तयोपदेश युजे। अगला प्रश्न है, काव्यम यशसे इति मम्मटोक्तस्योदाहरणं विद्यते, तो इसका आंसर है कालिदासादीनामिव। काव्यम यशसे से मम्मट ने, इसको हम देख लेते हैं, काव्यम यशसे से मम्मट ने कालिदासादीनामिव का उदाहरण प्रस्तुत किया है, जैसे कालिदासादीनामिव यशः, श्रीहर्षा श्रीहर्षादीर्धावकादीनामिव धनम, आदित्यादेर्मयूरादीनामिव अनर्थ निवारणम इत्यादि। अगला प्रश्न है, काव्य प्रकाश कारोक्ता शक्ति कमाशयम प्रकटी प्रकटयति, तो इसका आंसर है कवि प्रतिभाम। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। काव्य प्रकाशकार आचार्य मम्मट के द्वारा कही गई शक्ति, इस पद से कवि प्रतिभा का आशय प्रकट हो रहा है। अगला प्रश्न है, रस निष्पत्ति प्रसंगे साधारणीकरण सिद्धांतस्य अवधारणा प्रथमः केनाचार्येण प्रवर्तिता, तो इसका आंसर होगा भट्टनायकेन। इसकी व्याख्या देख लीजिए। रस निष्पत्ति के प्रसंग में साधारणीकरण सिद्धांत की अवधारणा सर्वप्रथम भट्टनायक के द्वारा दी गई। इन्होंने अपने भुक्तिवाद में कहा है कि रस की निष्पत्ति न अनुकार्य रामादि में होती है और न अनुकर्ता नटादि में, बल्कि वास्तविक रसानुभूति सामाजिक को होती है। भाणः कस्य महाविषयस्य भागः, तो इसका आंसर है नाट्यस्य। इसको देख लीजिए। भाण नाटक के महाविषय का भाग है। रूपक के दस भेद बताए गए हैं, उनमें से भाण भी एक है। नाटकम अथ प्रकरणम भाणम व्यायोग समविकार समवकार डीमाह ईहा मृगांक विथ्य प्रहसनमिति रूपकाणि दस। ये लाइन सबको याद होनी चाहिए।
अगला प्रश्न है, उपमाना, एक मिनट। अगला प्रश्न है, उपमानापेक्षयोपमेय प्रकर्षे सत्यलंकारो भवति, तो इसका आंसर है व्यतिरेकः। इसको देख लेते हैं। उपमा, उपमानापेक्षयोपमेय प्रकर्षे अलंकारः सति व्यतिरेकः भवति। व्यतिरेक अलंकार की परिभाषा इस प्रकार है, उपमानाद यदन्यस्य व्यतिरेक स एव सः। अगला प्रश्न है, को नाम समासः नित्यं क्लीबलिंग धारयति? अव्ययी भावः। इसकी व्याख्या देख लीजिए। अव्ययी भावश्च सूत्र से अव्ययी भाव समास नित्य नपुंसक लिंग एक वचन में होता है। इसके अलावा द्विगु और द्वंद्व समास भी समाहार अर्थ में नपुंसक लिंग एक वचन में होते हैं। तो ये थे हमारे सौ प्रश्न। ये व्याख्या सहित हल है। इन प्रश्नों को सॉल्व करने से आपको प्रश्नों की प्रकृति भी समझ में आ जाएगी और प्रश्नों की व्याख्या को देखने से आपको प्रश्न जो पूछे गए हैं वो भी कंठस्थ हो गए होंगे, उनसे बनने वाले नए प्रश्न भी आपको समझ में आ गए होंगे। तो ऐसे ही Assistant Professor और NET के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल से बने रहिए। आप इसके माध्यम से अच्छी तैयारी कर सकते हैं। मैंने संस्कृत के पीजीटी, टीजीटी, जीआईसी, डीएसएसबी के बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं। तो अब मैं Assistant Professor और NET की तैयारी जो भी छात्र कर रहे हैं उनके लिए भी आज से इसको स्टार्ट किया है कि जो पिछले पूछे गए प्रश्न हैं उनको भी हम एक साथ देख लें और व्याख्या के माध्यम से इसको स्टार्ट करेंगे। तो ये थे हमारा UTTAR PRADESH उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग Assistant Professor भर्ती परीक्षा 2014 में जो हुई थी उसका जो है व्याख्या सहित प्रश्न पत्र हमने आपको दिखाया, उसको आपको सॉल्व कराया। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं ऐसे ही जितने भी स्टेट हैं उनके Assistant Professor के जितने भी प्रश्न पत्र हैं उनको व्याख्या सहित आप सभी के समक्ष प्रस्तुत करूंगी। तो आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपना प्यार बनाए रखिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। नमः संस्कृताय। धन्यवाद।